हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमनप्रीत सिंह चड्ढा और आप मुझे देख रहे हैं KGS Engineers AEJE YouTube channel पर। बच्चों, आज ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। <clears throat> इस सेशन में वो एबिलिटी है, वो पोटेंशियल है कि आपके पूरी प्रिपरेशन जर्नी को बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से इन्फ्लुएंस कर सकता है। देखिए, हम ये बात जानते हैं कि सिविल और मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट में एक सब्जेक्ट आता है which is strength of materials. SOM को लेके बच्चों के मन में बहुत डाउट रहते हैं और अगर हम प्रीवियस ईयर एग्जाम्स की बात करें, चाहे वो आरआरबी हो, चाहे वो एसएससी हो, चाहे कोई और इंपॉर्टेंट एग्जाम हो, सोम की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। आज के सेशन में मैं आपको बताऊंगा कि ये सोम सब्जेक्ट को कैसे आप कवर कर सकते हैं और इसके साथ साथ अगर आपको सोम में दिक्कतें आती हैं पढ़ने में तो उसका सॉल्यूशन क्या है। एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैं अपने बारे में देना चाहता हूं बच्चों। जैसे मैंने बताया, my name is Amanpreet Singh Chadha और मुझे 12 साल से ज़्यादा का टाइम हो गया है गेट, ईएसई, AE, JE एस्पिरेंट्स को पढ़ाते हुए। 3 लाख से ज़्यादा बच्चों को ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में मैंने पढ़ाया है and I was blessed enough कि टेक्निकल ग्रेजुएट कोर्स जो इंडियन आर्मी कंडक्ट करती है उसकी ऑल इंडिया रैंक फर्स्ट आई थी मेरी। तो टेक्निकल ग्रेजुएट कोर्स में इंडियन आर्मी को भी सिविल इंजीनियर्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो ये एंट्री उस चीज़ के लिए थी। बच्चों, मैंने civil engineering पर बुक्स भी लिखी हैं, जियो टेक्निकल और आरसीसी पर, and I did my BTech from KNIT Sultanpur, Kamala Nehru Institute of Technology. ये था एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन मेरे बारे में। अब हम बात करते हैं सोम सब्जेक्ट के बारे में। देखिए बच्चे, जब आप किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ना शुरू करते हो तो उसकी दो जानकारियां लेना बहुत जरूरी है। तो अगर हम इंपॉर्टेंस ऑफ the subject की बात करें तो एक इंपॉर्टेंस है एकेडमिक के पॉइंट ऑफ व्यू से और एक है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बच्चे, अगर हम सोम सब्जेक्ट की बात करें तो सोम एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सिविल और मैकेनिकल के लिए दरवाजे खोलता है। अगर हम ये सोचें कि हम सोम को स्किप कर देते हैं या सोम को अच्छे से नहीं पढ़ते हैं तो आप ये मान के चलिए कि one third of the engineering, be it civil और मैकेनिकल, को आप अच्छे से नहीं समझ सकते। थोड़ा भी अगर क्वेश्चन चैलेंजिंग आ गया तो सॉल्व नहीं हो पाएगा। तो ये बात याद रखिए कि पहली इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट की ये होती है कि ये सिविल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग के दरवाजे खोलता है। जब आपने देखा भी होगा, थर्ड सेमेस्टर जब आता है, जब हम इंजीनियरिंग में आते हैं, बीटेक में आते हैं, डिप्लोमा में आते हैं, तो शुरुआत के सेमेस्टर्स का सब्जेक्ट होता है सोम। उसके अलावा सोम बाकी सब्जेक्ट्स को लिंक करता है। अगर आपने सोम को अच्छे से पढ़ लिया तो सिविल में आप structure analysis, RCC, concrete technology जैसे सब्जेक्ट्स को पढ़ पाओगे, और मैकेनिकल इंजीनियरिंग स्टूडेंट हो आप तो मशीन डिजाइन और जो बाकी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं, टोम, इन सब्जेक्ट्स को आप तभी सीख पाओगे जब आपने सोम को पहले सीखा हो। तो ये इस सब्जेक्ट की एकेडमिक इंपॉर्टेंस है। अब अगर हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आपके टेक्निकल एग्जाम का, चाहे वो आरआरबी हो, चाहे वो एसएससी जेई हो, चाहे कोई और एग्जाम हो, one third of the marks are influenced by this subject alone.
आपके दिमाग में आएगा सर एक तिहाई मार्क्स कैसे? क्योंकि सोम की अपने आप में पांच से छह परसेंट इजीली वेटेज होती है, बट सोम सीखने के बाद ही आप बाकी सब्जेक्ट्स को सीख सकते हो। तो सोम कई सारे सब्जेक्ट्स को आपस में कनेक्ट करता है और अगर आपने सोम को नहीं सीखा तो उन सब्जेक्ट्स में आपको दिक्कत आती है। तो ये बात अपने दिमाग में अच्छे से इसको फीड कर लीजिए कि बिना सोम पढ़े सिविल और मैकेनिकल इंजीनियर्स का काम नहीं चलेगा। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि आप फिजिक्स पढ़ना चाहते हो बट न्यूटन लॉस को आप इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे हो। तो बच्चे अगर हम बात करें जैसे सिविल इंजीनियर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो जो सोम सब्जेक्ट है ये आपके स्ट्रक्चरल एनालिसिस को इन्फ्लुएंस करता है, आरसीसी सब्जेक्ट को इन्फ्लुएंस करता है, कंक्रीट टेक्नोलॉजी को इन्फ्लुएंस करता है, स्टील स्ट्रक्चर्स को इन्फ्लुएंस करता है। जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग में शियर स्ट्रेंथ का जो कंसेप्ट है वो पूरा सोम पर बेस्ड है। हाईवे इंजीनियरिंग में जब हम फ्लेक्सुरल और रिजिड पेवमेंट्स की बात करते हैं तो सोम के कंसेप्ट आते हैं। इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में जब हम वाटर हैमर्स की बात करते हैं तो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की बात होती है। सोम के अपने आप में easily five to six percent technical weightage है, फोर टू फाइव परसेंट आपका स्ट्रक्चरल एनालिसिस की वेटेज है। बच्चे आरसीसी एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है, एट टू टेन परसेंट पूछा जाता है। कंक्रीट टेक्नोलॉजी भी एट टू टेन परसेंट की इंपॉर्टेंस रखता है। स्टील स्ट्रक्चर फोर टू फाइव परसेंट की इंपॉर्टेंस रखता है। और अगर हम इन तीनों सब्जेक्ट की बात करें और वो टॉपिक्स जो सोम से इन्फ्लुएंस्ड हैं तो वो भी इजीली फोर टू फाइव परसेंट होते हैं। तो बच्चे अगर आप इन सबको जोड़ो, यहां पर eight eight sixteen four twenty twenty five twenty five four twenty nine and this thirty three, तो minimum one third of the technical जो है वो सोम से इन्फ्लुएंस्ड होता है। तो एक बात बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिए, आप सोम को बाईपास नहीं कर सकते, सोम आपको पढ़ना ही पड़ेगा। अब बात यह आती है कि सर सोम को पढ़ने के लिए हम क्या करें। मैं आपको ये जो कमेंसमेंट ऑफ सोम लिखा है, ये जो डेट लिखी है, ये जो टाइम लिखा है, इसके बारे में बताऊंगा। सबसे पहले बच्चों सोम का बैच हम स्टार्ट करने वाले हैं बहुत जल्द, सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को दो बजे kgs ऐप पर। अब आपके मन में और भी सवाल आएंगे कि सर कैसे एनरोल करना है, क्या फीस है, everything I will discuss in this session. But उससे पहले एक बारी सोम का सिलेबस देखते हैं। अगर हम सोम के सिलेबस को देखें तो मेजर ये टॉपिक सोम में आते हैं, which is stress and strain. Stress and strain में देखिए बहुत बड़ा टॉपिक माना जाता है, इसमें इलोंगेशन की बात होती है, मटेरियल प्रॉपर्टीज की बात होती है, थर्मल स्ट्रेसेस की बात होती है, यंग्स मॉडुलस, बल्क मॉडुलस, ये सब इसी टॉपिक में आते हैं।
फिर आता है कंपाउंड स्ट्रेसेस, जहां आप प्रिंसिपल प्लेन्स, प्रिंसिपल स्ट्रेसेस की बात करते हो और कंपाउंड स्ट्रेसेस में आप मोहर सर्किल की बात करते हो। मोहर सर्किल ऐसा टॉपिक है जो फिर जियोटेक में शियर स्ट्रेंथ टॉपिक में बहुत यूज होता है। फिर आता है एसएफडी बीएमडी, बच्चे one of the most important topic of civil and mechanical engineering. SFD BMD पर पूरा स्ट्रक्चर एनालिसिस आरसीसी और स्टील बेस्ड होता है। इसके बाद bending and shear stresses, again एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। दूसरा बहुत important topic slope and deflection. Then comes torsion and columns, ये कॉलम्स आरसीसी में भी पढ़ने होते हैं तो वहां पर भी फायदा मिलता है। Then comes theories of failure and then comes thin cylinder and springs. तो अगर आप देखोगे कि जो आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं वो सोम में ये टॉपिक्स कवर करते हैं। अब एक क्वेश्चन आता है कि सोम को अच्छे से पढ़ने के लिए हमें कितना समय देना चाहिए। तो बच्चे यहाँ पर एक और मैंने आपकी कोशिश करी है मदद करने की। अगर हम सोम सब्जेक्ट को देखें तो हम सोम को इस तरीके से बाइफर्केट कर सकते हैं। जैसे अगर हमारा स्ट्रेस स्ट्रेन टॉपिक है तो एक दो तीन चार पांच छह लेक्चर्स में हम सोम के या स्ट्रेस स्ट्रेन के इन टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं। अगर मैं आपसे बोलूं कि लेट से पौने दो घंटे दो घंटे अगर आप एक सेशन को टाइम दे रहे हो तो आप अच्छे से इन कंसेप्ट्स को पढ़ सकते हो। तो यहां पर आप देख सकते हो पंद्रह सेशंस ये है और अराउंड 29 सेशंस ये हो गए, मतलब टोटल 29 सेशंस हो गए। तो 29 सेशंस या nearly 30 sessions, and if I say per session is two hours, तो 60 आवर्स में आप इस सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ सकते हो। अब यहां पर एक फायदा क्या होता है, अगर आपके पास गाइडेंस है, गाइडेंस होगी तो आप 60 आवर्स में सब्जेक्ट को समझ सकते हो। क्या होता है जब हम खुद से पढ़ना शुरू करते हैं तो डेफिनेटली रोड ब्लॉक्स आते हैं, थोड़ी दिक्कतें आती हैं, बट अगर हमें थोड़ी सी गाइडेंस मिल जाए तो डेफिनेटली हमारा समय बच जाता है। हम खुद से सब कुछ पढ़ सकते हैं, सब कुछ सीख सकते हैं। फर्क पड़ता है समय का। अगर आप खुद से पढ़ेंगे हो सकता है एक टॉपिक को सीखने में आपको दो घंटे लग जाएं, और हो सकता है अगर आपके पास एक गाइडेंस है तो आप उस टॉपिक को 20 मिनट में सीख जाएं। तो ये यहाँ पर समय का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। बट अगर आप खुद से पढ़ना चाहते हो तो बच्चे आप इस ऑर्डर को फॉलो करो, इस ऑर्डर में पढ़ने की कोशिश करो तो आपको बहुत फायदा मिलेगा और आप एंटायर सिलेबस कवर कर लोगे। बट अगर हम ये माने कि आपको नहीं पता चल रहा है कि क्या करना है, कितना पढ़ना है, तो एक कोट अपने दिमाग में रखिए कि think at least of stars, if you fall short you will still land on moon. तो प्यारे बच्चों क्या होता है, अगर आपको जेई एग्जाम को क्लियर करना है।
तो आपको सिर्फ जेई लेवल पर तैयारी नहीं करनी होगी, आपको लेवल बढ़ाना होगा। बिल्कुल सिंपल एग्जाम्पल है, आप मैराथन रन करना चाहते हैं 21 किलोमीटर की, तो आप 21 किलोमीटर के लिए ट्रेनिंग नहीं करोगे, आप ज्यादा के लिए ट्रेनिंग करोगे, ताकि आप मैराथन को कंप्लीट भी करो और आपकी परफॉर्मेंस भी अच्छी हो और आप विनर भी बनो। तो अगर आपको जेई एग्जाम को क्लियर करना है तो एक लेवल ऊपर की तैयारी आपको करनी होगी, इस बात को जरूर ध्यान दीजिए। और बच्चे अगर आपको लगता है कि सर गाइडेंस नहीं मिल पा रही है, प्रॉब्लम आ रही है, तो आप जुड़ सकते हो एक बैच में जो मैंने अभी शुरुआत में बताया, this is RRB CBT 2 batch 2.0। और चाहे सिविल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, तीनों ही बैचेस हमारे लॉन्च हो रहे हैं। Registration आप कर सकते हो kgs ऐप के थ्रू या फिर ब्राउजर में जाकर। अगर मैं civil engineering की बात करूं तो मैं और अपूर्व सर मिलकर आपको civil engineering पढ़ाएंगे। अपूर्व सर civil engineering के एक्सपर्ट फैकल्टी हैं, 10 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है, दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं, डीटीयू हमारे देश की एक प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी से उन्होंने पढ़ाई करी है। अब बच्चों एक और सवाल मन में आता है, है ना, हमें लगता है कि ठीक है ये सब so far it is good, but what is the fees, fees क्या होगी? तो बच्चे सीबीटी 2 का एंटायर civil engineering का सिलेबस आप 499 में पढ़ सकते हो। Entire syllabus, entire technical syllabus, be it of civil, mechanical, electrical, आप 499 रुपीज में पढ़ सकते हो। और मैं आपको इस बात को जिम्मेदारी के साथ बोल सकता हूं कि जब आप पढ़ाई करोगे you will be star struck. आप ऐसा सोचोगे, आपके दिमाग में आएगा कि I can not believe this कि 499 में इतना क्वालिटी कंटेंट मिल सकता है। Now you must be wondering why इतना इजीली, इतना इजीली एक्सेस क्यों, इतना सस्ता क्यों है ये? The reason is Khan sir, क्योंकि खान सर का विजन है कि एजुकेशन हर एक स्टूडेंट को मिलना चाहिए irrespective of the financial status of a student. तो मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूं, आपसे कुछ साल पहले जब एसएससी जेई के बैचेस होते थे, 25,000, 30,000 एक नॉमिनल फीस होती थी जिसमें यही सारा सिलेबस पढ़ाया जाता था। बट आज आप उस सिलेबस को 499 पर पढ़ सकते हो। लाइव प्लस रिकॉर्डिंग होता है, लाइव सेशन में नहीं आ पाए रिकॉर्डिंग देखिए, और जितना नंबर ऑफ टाइम्स देखना चाहते हो आप देख सकते हो। अब लेट से कोई बच्चा बोले कि सर मुझे सीबीटी 1 एंड सीबीटी 2 दोनों की तैयारी करनी है, तो बच्चे उसके लिए भी एक बैच है, आप इस बैच में एनरोल कर सकते हो। चाहे सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल कोई भी ब्रांच हो आपकी, द प्राइस इज 799। तो एक तरीके से आप ऐसे सोच सकते हो कि थोड़े से और पैसे देके 300 रुपये एक्स्ट्रा देकर आप सीबीटी 1 की तैयारी भी कर सकते हो। और अगर आपके मन में सवाल है कि सर मुझे जेई फाउंडेशन की तैयारी करनी है, मुझे आरआरबी के साथ जेई फाउंडेशन देखना है, मेरे और एग्जाम्स भी हैं, तो आप जेई फाउंडेशन के बैच में जुड़ सकते हो। Again the fees is very nominal, 999, ठीक है। तो आपके पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। मैं आपको फिर से बता देता हूं कि बच्चे 7 अक्टूबर को 2 बजे से kgs ऐप पर आपका सोम सब्जेक्ट स्टार्ट होगा और हम इतनी मेहनत से सब्जेक्ट को पढ़ेंगे कि आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप होते हुए दिखेगा। जब आप देखोगे कि सोम आपका अच्छा हो गया है तो आपको बाकी सब्जेक्ट्स पढ़ने में भी बहुत आसानी आएगी। तो ये सेव कर लीजिए और जुड़िए, kgs ऐप पर जाइए, ब्राउजर पे जाइए, एनरोल कर लीजिए, बहुत नॉमिनल फीस है। तो बच्चे download the KGS app and start your learning journey, अपनी जर्नी स्टार्ट करिए। तो हम पूरा सहयोग दे रहे हैं आपको, और अगर आपको लगता है कि आपको सिर्फ गाइडेंस की कमी है, मेहनत करने में आप पीछे नहीं हो, सिर्फ गाइडेंस की वजह से आप पीछे रह रहे हो, तो अब वो प्रॉब्लम भी आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो डाउनलोड करिए kgs ऐप, जुड़िए हमारे साथ, बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ आप सीख सकते हैं, तो अपनी लर्निंग जर्नी को स्टार्ट करिए जुड़ के। तो बच्चों मिलते हैं 7 अक्टूबर को इस सेशन में, इस क्लास में। Till then, God bless you and take care. Thank you.